हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को तीन चार साल के बेबी के लिए फ़्रॉक बनाना बताऊंगी। टू layer frock रहेगा। ये मैंने घेर का कपड़ा लिया है। ये हमारा छोटा वाला जो पार्ट है वो नीचे रहेगा घेर में और ये जो बड़ा वाला पार्ट है वो ऊपर का घेर रहेगा। तो आप देख सकती हैं कि ये मैंने ऊपर वाले घेर को खोल लिया है। इसका भी मैंने टू पार्ट लिया है, यानी कि बैक और फ्रंट दोनों है। अब यहाँ से इसकी लंबाई नाप लेती हूँ। तो लंबाई मैंने इसकी रखी है ग्यारह इंच और चौड़ाई इसकी है अट्ठाईस इंच। तो ये ऊपर का घेर है और इसमें जो हमें फ्रिल बनाना है, यानी कि जो छोटा वाला घेर रहेगा, उसके लिए मैंने पूरे पने की चौड़ाई ली है कपड़े की और इस घेर की लंबाई जो है वो मैंने साढ़े पाँच इंच ली है। तो इस तरीके से खोल के देख सकती हैं कि ये पूरा पना हमारा ये है, दोनों किनारी है साइड से। तो इसको हमें इसमें लगा करके ज्वाइंट करना होगा। तो इसकी चौड़ाई जो है वो है इकतालीस इंच। ये नीचे की साइड इस तरीके से हमें बनाना होगा। तो फ़िलहाल इस घेर को हम साइड में रखेंगे। अब हम कटिंग करेंगे टॉप पार्ट की। तो घेर को हम साइड में रख देंगे। दोनों layer हमारा घेर का ही है। अब मैंने ये टॉप पार्ट वाला कपड़ा लिया है और इसकी भी मैंने लंबाई चौड़ाई कट कर ली है। कपड़ा हमारा टू पार्ट में है, बैक फ्रंट दोनों है। तो इसको हम एक बार और फोल्ड करेंगे तो ये हमारा फोर फोल्ड में हो जाएगा। अब सबसे पहले इस पर हम निशान लगाएंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद तो यहाँ से हम गले का निशान लगाएंगे दो इंच पर। दो इंच पर मैंने गले का निशान लगा दिया है। ढाई इंच हम कंधे का निशान लगाएंगे। ये नॉर्मल बेबी के लिए है। अगर हेल्दी बेबी के लिए आप निशान लगा रही हो तो गला भी आधा इंच एक्स्ट्रा रहेगा और कंधा भी आधा इंच एक्स्ट्रा रहेगा। अब ये मैंने साढ़े पाँच इंच नीचे आर्मोल का निशान लगाया है और इस तरीके से मैंने इसमें गोलाई का निशान लगा दिया है। थोड़ा सा हम कंधे को तिरछा निशान लगाएंगे और उसके बाद हम गले के लिए तीन इंच की गहराई में निशान लगाएंगे। ये हो गया हमारा गले का निशान। आगे वाले गले का निशान है। पीछे वाला गला हम थोड़ा सा छोटा रखेंगे इससे। तो मैंने इस गले के निशान में गोलाई भी दे दी है। अब पीछे वाले गले के लिए हम डेढ़ इंच नीचे निशान लगाएंगे और इस तरीके से हम गोलाई का शेप देंगे। तो ये हमारा दोनों गला हो गया है। अब हम कपड़े को इस तरीके से घुमा के रख लेंगे और ये जो टॉप पार्ट है इसके साइड में हम एक इंच ऊपर निशान लगाएंगे और इसको हम गोलाई की शेप में निशान को लगा देंगे इस तरीके से। तो इससे क्या होता है कि हमारा जो frock का घेर होता है वो साइड में लटकता नहीं है और frock देखने में भी खूबसूरत लगता है। तो ये मैंने कटिंग भी कर दी है। अब यहाँ से हम आर्मोल की कटिंग कर लेंगे। देखिए, कोई भी कपड़ा हो मैं मार्जिन बहुत कम रखती हूँ, बिल्कुल थोड़ा सा। तो अगर आपको मार्जिन ज़्यादा रखना हो तो आप एक इंच एक्स्ट्रा ले सकती हैं। अब मैंने कंधे की भी कटिंग कर दी है थोड़ा सा तिरछा और यहाँ से हम पीछे वाले गले की कटिंग कर लेंगे।
अब हमें पीछे के गले की कटिंग के बाद फिर दोनों पार्ट को हमें अलग कर लेना होगा। तो एक हमारा फ्रंट पार्ट रहेगा और एक बैक पार्ट रहेगा। तो हम फ्रंट वाले में गले की गहराई को कट करेंगे, यानी कि जो हमने आगे के गले का निशान लगाया है उसे हम कट कर लेंगे। तो ये मैंने आगे के गले की कटिंग कर ली है। अब हमें क्या करना है कि इसको हम साइड में रखेंगे और पीछे वाले पार्ट में हमें थोड़ा सा खुला हुआ बनाना है जिससे हमें पहनाने में इजी रहे। तो चार इंच नीचे एक निशान लगा लेंगे और यहाँ तक हम कट कर देंगे जो हमें खुला हुआ बनाना है। तो यहाँ तक देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब ये हमारा फ्रंट और बैक दोनों हो चुका है कंप्लीट। तो हमारे घेर की भी कटिंग हो गई है और टॉप पार्ट की भी कटिंग हो गई है। ये स्लीव इसमें नहीं मैंने कटिंग की है, पाइपिंग लगाना है। अगर आपको स्लीव लगाना हो तो स्लीव भी कट कर सकती हैं। तो ये टोटल frock की कटिंग कंप्लीट है। अब फ़िलहाल हम फ्रंट और बैक पार्ट को यानी कि टॉप पार्ट को हम साइड में रखेंगे और पहले हम घेर को बनाएंगे। तो घेर के सभी पार्ट को हम अलग-अलग कर लेंगे, यानी कि जो छोटी लेयर है और जो बड़ी लेयर है दोनों को हम इस तरीके से खोल के रख लेंगे और फिर इनमें भी हम अलग-अलग पार्ट को अलग कर लेंगे, यानी कि टू टू पार्ट है तो इसको हम वन वन पीस अलग कर लेंगे। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसको अलग कर लिया है। अब ये एक बड़ा वाला और एक छोटा वाला दोनों पीस को हम साइड में रखेंगे और ये एक बड़ा और एक छोटा हम लेंगे। इसी पर हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से सिलाई करनी है। तो ये छोटा घेर है, इसको हम इस तरीके से चुनट बना लेंगे। चुनट बनाने के बाद फिर हम बड़े वाले घेर में इसको ज्वाइंट करेंगे और नीचे की साइड इसे हम फोल्ड कर लेंगे पूरी लंबाई में। फिर हम इसे बड़े वाले को भी ऊपर की साइड से चुनट बना लेंगे। तो सेम तरीके से दोनों घेर को बना लेंगे। तो देखिए मैंने दोनों घेर को बना लिया है सेम तरीके से। देख सकती हैं कि ये बनने के बाद बहुत ही प्यारा सा लग रहा है। यानी कि ये जो मैंने फ्रिल बनाई थी इसको मैंने बड़े वाले घेर में ज्वाइंट कर दिया है और बड़े वाले घेर में भी ऊपर मैंने चुनट बना लिया है। तो हमारे बड़े वाले घेर में थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ाई लग रही थी तो इसको टॉप पार्ट में ज्वाइंट करते वक्त हम चुनट और बढ़ा करके इसको उसके साथ फिक्स कर लेंगे। तो दोनों घेर को फ़िलहाल हम साइड में रखेंगे क्योंकि हमारा दोनों घेर रेडी हो चुका है। अब हम वापस से टॉप पार्ट को लेंगे और इसकी हम सिलाई शुरू करेंगे। तो ये हो गया दोनों पार्ट हमारा। इसके लिए मैंने ढेर सारी पाइपिंग कट की है और मैंने उसको एक साथ जॉइंट करके एक लंबी सी पीस बना ली है। अब ये जो मैंने कटिंग की है इसको आप चाहें तो पट्टी भी सिलाई करके पलट करके उसको पट्टी की शेप में सिलाई कर सकती हैं। मुझे यहाँ पर पाइपिंग लगाना है तो मैं इसमें पाइपिंग लगा लूँगी। पाइपिंग लगाने के बाद फिर हम दोनों पार्ट को एक साथ रखेंगे और कंधे की सिलाई लगाएंगे।
दोनों कंधा सिलने के बाद फिर वापस से हम इसे खोल लेंगे, इस तरीके से खोल के रख लेंगे। और ये खोलने के बाद फिर वापस से हम पाइपिंग आर्मोल में लगाएंगे। जिस तरीके से हमने पाइपिंग पीछे लगाई लगानी है उसी तरीके से हम इसमें भी लगा लेंगे और गले में भी लगा लेंगे। यानी कि हमें हर जगह पाइपिंग ही लगाना है, कहीं हम पट्टी नहीं पलट के सिलाई करेंगे। तो हर जगह मैंने पाइपिंग लगा करके इसको कंप्लीट कर लिया है। पीछे पाइपिंग, गले में पाइपिंग, आर्मोल में पाइपिंग, कंधे की सिलाई, सभी कुछ मैंने इसको करके कंप्लीट कर लिया है। तो ये हमारे टॉप पार्ट की सिलाई कंप्लीट है। अब अगर frock में आगे की साइड आपको डिज़ाइनिंग करनी है तो आप कोई भी डिज़ाइनिंग कर सकती हैं, लेस वगैरह लगा सकती हैं, चुनट लगा सकती हैं। मैंने इसमें कुछ भी नहीं लगाया है, सिंपल सा frock है। तो सबसे पहले अब हम दोनों घेर को ज्वाइंट करेंगे। तो पहले हम एक एक करके घेर को लेंगे, इस घेर को हम लेंगे और इस साइड हम रख लेंगे यहाँ पर। अब देखिए हमारे घेर की चौड़ाई ज़्यादा है तो इसको हम चुनट को थोड़ा बढ़ाएंगे और इसमें हम ज्वाइंट करेंगे। तो घेर को ज्वाइंट करने के लिए सबसे पहले घेर को हम इस साइड रखेंगे और इस पर हम चुनट को बढ़ा करके एक साथ हम इसे स्टिच कर लेंगे। फिर दूसरी साइड हम उसी तरीके से हम घेर को रखेंगे यहाँ पर और इसकी भी हम सेम तरीके से सिलाई लगाएंगे चुनट को बढ़ा करके। ये सिलाई लगाने के बाद फिर आपसे मिलती हूँ। तो देखिए मैंने इसकी सिलाई लगा ली है, दोनों साइड से मैंने दोनों घेर को ज्वाइंट कर लिया है। दोनों घेर की सिलाई करने के बाद हमारा frock एक में ज्वाइंट हो गया है। अब हम इसको इस तरीके से पलट के एक दूसरे के ऊपर लगा करके सेट कर देंगे, यानी कि फ्रंट और पार्ट, फ्रंट और बैक दोनों। अब साइड से हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे दोनों में, तो ये हमारा frock पूरी तरीके से बन के रेडी हो जाएगा। तो देखिए मैंने ये प्यारा सा frock बना करके तैयार कर लिया है, बहुत ही प्यारा सा frock बन के तैयार हुआ है। तो आप भी इस तरीके के प्यारे प्यारे frock अपनी बेबी के लिए घर पर बहुत ही ईज़िली बना सकती हैं और वो भी बिल्कुल बचे हुए कपड़े से आप इसको बहुत ही आसानी से बना सकती हैं। उम्मीद है कि यह baby frock की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे LIKE करें, SHARE करें, हमारे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।